स्टूडेंट, मैं शुभम आप सभी लोगों का अपने चैनल में स्वागत करता हूं और आज हम बात करने वाले हैं टीडीपीजी कॉलेज में जो कि एमएससी एग्रीकल्चर का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता हुआ था, उसका रिज़ल्ट आ चुका है। लेकिन आपके वेबसाइट पे रिज़ल्ट शो नहीं हो रहे हैं और आपको रिज़ल्ट मिला नहीं है। तो आपसे निवेदन है कि कॉलेज में जाके अगर आप पता लगाएंगे तो आपकी रिज़ल्ट बताई जाएगी। लेकिन आप वेट करिए, आपका ऑनलाइन रिज़ल्ट आपके वेबसाइट टीडीपीजी कॉलेज के वेबसाइट पे उपलब्ध हो जाएगा, तो आप वेट करिएगा। तो चलिए हम बताते हैं कि टॉपर्स कौन है। वो दो टॉपर्स कौन है जो कि टीडीपीजी कॉलेज में फर्स्ट रैंक है जिसका और सेकंड रैंक है। आप यहाँ डिस्प्ले पे देख पा रहे होंगे कि सबसे पहला रैंक है अनंत कुमार का है, जिसके पिताजी का नाम है मिस्टर काशीनाथ सिंह। इनके पापा का नाम काशीनाथ सिंह है और इनका रोल नंबर है two zero five one four two, मतलब बीस इक्यावन बयालीस। वही इनका मार्क्स बता दे तो इन्होंने सौ नंबर में से इक्यानवे नंबर पाया है, मतलब नाइन्टी वन मार्क्स पाए हैं हंड्रेड मार्क्स में से। और इनका वेटेज जुड़ा है टेन मार्क्स। अब ये वेटेज वो एनसीसी का ये जुड़वाए हैं या तो कोई और होगा, उसका वेटेज इनका जुड़ा है, कोई मार्कशीट इस जमा किए होंगे उसका वेटेज जुड़ा है। <clears throat> वही सेकेंड रैंक की बात करें तो स्वाति शुक्ला हैं, जिनके पिता का नाम है मिस्टर महेंद्र शुक्ला, जिनका रोल नंबर है two zero five zero eight zero और इन्होंने टोटल मार्क्स पाया है नाइन्टी टू मार्क्स पाए हैं और इनका वेटेज जुड़ा है पाँच नंबर। तो ये दो टॉपर्स थे जिन्होंने टीडी कॉलेज के एमएससी एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्ज़ाम में फर्स्ट एंड सेकंड रैंक लाए हैं और बाकी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि अच्छा मार्क्स लाए हैं। तो आपको अब बताते हैं कि कितने कट ऑफ के अंतर अगर आप रहेंगे तो आप पास हैं, आपकी कंफर्म एडमिशन हो जाएगी, कंफर्म आपकी एडमिशन हो जाएगी, आप कितने कट ऑफ के अंतर्गत हैं तब। तो चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले यहाँ आप देख लीजिए कट ऑफ लिखा है दो हज़ार बीस एम एस सी ए जी। तो कट ऑफ की बात कर ले तो कट ऑफ जो होती है वो पचास से लेकर सौ मार्क्स जो भी पाए रहेगा, जो भी पचास से सौ नंबर के बीच में रहेगा उसका रिज़ल्ट पास है, वो बंदा पास है, वो स्टूडेंट पास है, वो एडमिशन करवा लेगा। लेकिन पचास से अगर थोड़ा सा भी रैंक नीचे आप अगर आप जा रहे हैं, अगर आपका नंबर फोर्टी नाइन मार्क्स अगर किसी का भी है तो वो एडमिशन नहीं करा पाएगा। तो जैसा कि हमने आज आपको बता दिया, तो स्टूडेंट आज हमने आपको बता दिया कि एमएससी एग्रीकल्चर में पास जो जिसका नंबर सबसे हाईएस्ट है उनके बारे में भी बता दिया और आपको बता दिया कि कितने नंबर के कितने बीच में रहेंगे आप तो पास रहेंगे। तो ये दोनों चीज़ें हमने आपका क्लियर कर दिया। तो अगर आप पचास नंबर अपना आंसर की मिलाए हैं, मैच कराए हैं, अगर आपका पचास नंबर के ऊपर आ रहा है या पचास नंबर है तो आप पास हैं।
आपकी एडमिशन ज़रूर होगी, चाहे जो हो जाए आपकी एडमिशन होगी। और हो सकेगा तो आज शाम तक पाँच बजे तक आपकी रिज़ल्ट ऑनलाइन वेबसाइट पे उपलब्ध हो जाएगी। उसमें पहला रैंक है अनंत कुमार जी, आपको कांग्रेचुलेसन, आप अच्छे नंबर लाए हैं, आपका 101 मार्क्स है टोटल, क्योंकि इनका एक नंबर वेटेज जुड़ा, अरे टोटल टेन मार्क्स वेटेज जुड़ा है इनका, इसे इनका 101 नंबर जा रहा है। तो ये मत सोचिए कि सर सौ नंबर का था 101 कैसे जाएगा, ऐसा बात नहीं, इनका वेटेज जुड़ा है तो वेटेज माइनस कर दिया जाता है, उससे कुछ नहीं, उनका टोटल मार्क्स जरूर दिखाया जाएगा कि कितना पाए हैं। वही सेकेंड रैंक जो पाई है स्वाति शुक्ला, आपको भी कांग्रेचुलेसन, आप बधाई हो, आप अच्छा मार्क्स लाए हो। तो ये दोनों स्टूडेंट थे जो कि एमएससी एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्ज़ाम में टॉपर हुए हैं। तो चलिए हम फिर मिलेंगे आपसे काउंसलिंग के डेट के साथ कि कब आपका काउंसलिंग का डेट है, आपको क्या लेकर जाना है, क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, ये सभी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। अभी तक न तो वेबसाइट पे आई है न तो कॉलेज में आई है, और फिलहाल हम दो दिन से कॉलेज गए नहीं हैं, तो हम आपको नहीं बता सकते कि कॉलेज में नोटिस इसमें चिपकाया गया है या नहीं। दो तीन दिन हो गए, चार दिन हो गए, हम कॉलेज नहीं गए हैं। लेकिन मैंने सोचा कि रिजल्ट दे दूं, क्योंकि टीडीपीजी कॉलेज का एमएससी एजी के रिजल्ट के लिए बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, इसलिए हमने आपको ये वीडियो प्रोवाइड कराया। तो चलिए स्टूडेंट, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बने रहिएगा हमारे चैनल में इसी तरह। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक्स करिए और शेयर कर दीजिए उन स्टूडेंट को जो ये वीडियो देख नहीं पाए हैं, जो एमएससी एग्रीकल्चर से हैं।